Hello friends, once again welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, जैसे जैसे गर्मी बढ़ती है तो कुछ प्लांट हम ऐसे परचेस करके लाते हैं जो शेड लविंग प्लांट हो, इंडोर में चलने वाला बहुत ही अच्छा और एक रफ प्लांट जिसकी ज़्यादा केयर करने की हमें ज़रूरत ना पड़े। तो आज की video share कर रही हूँ बहुत ही सुंदर best indoor air purify plant friends, watermelon pilea, जिसे Aluminumpilea और फ्रेंडशिप प्लांट भी कहते हैं फ्रेंड्स, और भी बहुत सारे नामों से ये प्लांट जाना जाता है। तो इस प्लांट की केयर समर में हमें कैसी करनी चाहिए और अगर हम इंडोर में रख रहे हैं तो कैसी कंडीशन में रखनी चाहिए, कितनी सनलाइट देनी चाहिए, वाटरिंग करनी कैसी करनी चाहिए और फर्टिलाइज़र कितना दें हम और पॉट का चॉइस कैसे कर सकते हैं, इस प्लांट को हम मल्टीप्लाई कैसे कर सकते हैं इजी तरीके से, जिससे हमारा ये प्लांट इनकी जो कटिंग है वो हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो जाए। तो video के last तक ज़रूर बने रहिए और जो फ्रेंड्स मेरे चैनल पे नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे मेरी आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। फ्रेंड्स, मेरा जो ये प्लांट है फ्रेंड्स, ये मैंने कटिंग से चार साल पहले ग्रो किया था और इसी प्लांट से मैंने बहुत सारे प्लांट भी ग्रो किया है। ये मेरे फ्रेंड गार्डन में ये प्लांट है और मेरे टेरेस गार्डन में भी दो तीन प्लांट मैंने कटिंग से ग्रो कर रखा है और आज भी मैं आपको कटिंग से कैसे ग्रो कर सकते हैं वो भी शेयर करूंगी। तो पहले केयर के बारे में शेयर करूं तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने बोला है कि ये best indoor air purify plant है, तो इसे हम इंडोर में भी रख सकते हैं और आउटडोर में भी रख सकते हैं। तो इस प्लांट को मैं वैसे इंडोर में भी रखती हूँ कभी-कभी, कभी आउटडोर में भी रखती हूँ। अगर बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है तो इसे इंडोर में प्लेस कर देती हूँ। तो इंडोर में आप इस प्लांट को ऐसी जगह रख सकते हैं जहाँ जैसे खिड़की के साइड में रख सकते हैं या कहीं ब्राइट लाइट आ रही है आपके घर के किसी भी कॉर्नर में, जैसे धूप ना पहुंच रही हो लेकिन एकदम ब्राइट लाइट है, रोशनी है, उस जगह पे इस प्लांट को आप समर में रख सकते हैं। और अगर विंडो के साइड में रख रहे हैं तो जैसे मॉर्निंग की है या इवनिंग की, किसी भी टाइम की इसमें धूप अगर एक घंटे की मिल रही है या आधा घंटे की मिल रही है तो भी इस प्लांट के लिए सही है। और अगर फ्रेंड्स इसे आउटडोर आपने रखा है तो डायरेक्ट सनलाइट में मत रखिए, क्योंकि इनकी सुंदर सुंदर सी पत्तियों में जो ये सुंदर से कलर है, ग्रीन में वाइट वाइट कलर के इनमें जो स्पॉट है वो ख़राब हो जाएंगे और हमारी जो ये लीव्स की शाइनिंग है वो एकदम से उड़ जाएगी। तो कोशिश कीजिए किसी बड़े से पेड़ के नीचे रखिए जिसे इसे छनती हुई धूप मिले, या तो ऐसी जगह प्लेस कीजिए जैसे मॉर्निंग की सनलाइट मिले इस प्लांट को, पूरे दिन भर की सनलाइट ना मिले, तो ये प्लांट बहुत ही अच्छी तरीके से आपके पास रहेगा और सालों साल तक रहेंगे और इनकी पत्तियों की चमक कभी भी ख़राब नहीं होगी। वाटरिंग की बात करूँ तो फ्रेंड्स, इस प्लांट को वाटर लविंग प्लांट कहते भी हैं, मतलब इस प्लांट को पानी बहुत ही अच्छी मात्रा में पसंद है। तो ध्यान रखिए, जैसे इंडोर में रखा है तो एक दिन छोड़कर आप पानी दे सकते हैं और आउटडोर में रखा है तो जब इसकी सॉइल एकदम सूख जाए तो रोज़ एक टाइम इस प्लांट को आप पानी दे सकते हैं। पानी देने का मतलब है फ्रेंड्स, प्लांट की जब पत्तियाँ एकदम नीचे की तरफ झुक जाए तब वो आपको लगेगा कि हाँ इसमें पानी देना है, लेकिन ओवर वाटरिंग मत कीजिए कि दिन में दो तीन बार भर भर के आप पानी दे रहे हैं और प्लांट एकदम से सॉफ्ट में आके आपका प्लांट ख़राब हो जाए, उसके रूट्स ख़राब हो जाए। तो चलिए इसे, इस प्लांट को हम मल्टीप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं नोट एरिया शो कर रही हूँ फ्रेंड्स, दो पत्तियों के बीच की जो नोट एरिया होता है वहाँ से अगर हम कटिंग लगा देते हैं फ्रेंड्स तो हमारी जो कटिंग होती है वो हंड्रेड परसेंट सक्सेस होने के चांसेस होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि जो नोट एरिया से हमारा प्लांट कटिंग करते हैं यहाँ से रूट्स जल्दी निकलने का चांस होता है और यहाँ से हमारा जो नेचुरल रूटिंग हार्मोन्स होते हैं वो भी निकलता है, उससे हमारा प्लांट जल्दी ग्रो हो जाता है। तो देखिए मैं कटिंग लगाने के लिए फ्रेंड्स डिस्पोजल का यूज़ कर रही हूँ। तो समर में जितनी भी मैं कटिंग यूज़ करती हूँ ज़्यादातर मैं डिस्पोजल या नर्सरी से ब्लैक कलर की पॉलीथीन लेके आती हूँ, उसका यूज़ करती हूँ। तो अभी मुझे छोटा सा प्लांट लगाना है तो ये छोटे से डिस्पोजल का यूज़ कर रही हूँ। तो इसमें मैंने ओनली नॉर्मल गार्डन सॉइल लिया है, कुछ भी इसमें मिक्स नहीं किया, ना फर्टिलाइज़र ना सैंड। तो नॉर्मल गार्डन सॉइल में ही इसी को मैं कटिंग से ग्रो करूँगी और जब इनकी कटिंग ग्रो हो जाएगी फ्रेंड्स तो मैं video आपके साथ ज़रूर share करूँगी। तो चलिए कटिंग लेते हैं। वैसे मैंने प्लांट को प्रूनिंग करके बहुत अच्छा सा एक लुक दे दिया है। तो यहाँ से एक कटिंग लेते हैं नोट एरिया से। नोट एरिया से लेने से हमारे रूट्स निकल जाते हैं। तो यहाँ से मैंने कटिंग ले लिया है। अब इनकी नीचे की पत्तियाँ हटा दूँगी फ्रेंड्स। और ये नोट एरिया आप देख सकते हैं, यहीं से लिया है मैंने कटिंग। तो इनकी पत्तियाँ हटा के तब इसे लगा दूंगी मैं। तो नॉर्मल गार्डन सॉइल लिया है तो फ्रेंड्स अगर आप कटिंग लेके आए तो तो आप नॉर्मल गार्डन सॉइल में इसे लगा दीजिए। और नर्सरी से अगर परचेस करके ला रहे हैं तो नर्सरी की जो मिट्टियाँ होती है वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड होती है, तो उसके लिए आप सैंड का भी यूज़ कीजिए। Fifty percent normal garden soil और फिफ्टी परसेंट सैंड का यूज़ करके तब आप सॉइल तैयार कीजिए और फिर उसे रिपोर्ट कर सकते हैं। तो ये एक होल मैंने बना दिया है और इसे दबा दूंगी इसी सॉइल में और इसमें पानी डाल दूंगी फ्रेंड्स। तो कटिंग को सक्सेस करने के लिए दो बातों का ध्यान रखना होता है, एक पानी और एक धूप। तो इस प्लांट को वैसे भी इंडोर प्लांट है तो इसकी कटिंग को तो धूप बिल्कुल भी ना लगे। तो ये देखिए मैं पानी दे दे रही हूँ और ये मेरा जो सॉइल है बहुत ही अच्छा वेल ड्रेन मैंने तैयार किया है। तो नीचे से मैंने होल तैयार किया है जिससे मैं वाटरिंग करूँ तो ये पानी ड्रेन हो, हो जाए, जिससे हमारा जो प्लांट है वो सक्सेस होने के चांसेस होते हैं। और इस प्लांट को मैं बिल्कुल भी धूप में नहीं रखूँगी दो तीन हफ्ते तक। उसके बाद देखती हूँ कि ये प्लांट ग्रो हो जाए, फिर मैं आपके साथ video भी share करूँगी इस प्लांट के ऊपर। और फर्टिलाइज़र की बात करूँ तो फ्रेंड्स इस प्लांट को फर्टिलाइज़र की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। मैं महीने में या दो महीने बाद कभी-कभी इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र काउ डंग का यूज़ करती हूँ। और वैसे मैं कोई फर्टिलाइज़र इस प्लांट को नहीं देती हूँ क्योंकि ज़्यादा इस प्लांट को फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है।
इस प्लांट को आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं। हैंगिंग बास्केट के लिए भी बहुत अच्छा एक प्लांट है। तो video कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइए और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट video में मिलूंगी, तब तक के लिए नमस्कार, bye, happy gardening, bye bye friend.